प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार रैलियों पर रैली कर रहे हैं, जनता के बीच जाकर अपनी पार्टी का बखान कर रहे हैं, विकास कार्य गिनवा रहे हैं कि प्रधानमंत्री के राज्य में किस कदर काम हुआ है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री के लोग, परिवार के लोग, इन दिनों मोदी का परिवार काफी ज्यादा ट्रेंड चला दोस्तों, क्योंकि मोदी जी ने एक नारा दे दिया कि मेरे परिवार के लोग जो हैं वो 140 करोड़ देशवासी हैं। फिर क्या था, भाजपाई लगा बैठे, मैं भी मोदी का परिवार, मैं भी मोदी का परिवार। लेकिन मोदी के परिवार के लोग जब लगता है मोदी जी के 400 पार वाले नारा से संतुष्ट नहीं है। तभी तो छत्तीसगढ़ का हाल देखिए, वहां के पूर्व मुख्यमंत्री के जरिए बताया जा रहा है कि कैसे उनको रोका जा रहा है। ये बात, ये जानकारी खुद भूपेश बघेल के जरिए सोशल मीडिया पर शेयर किया गया और बताया जा रहा है कि भूपेश बघेल के साथ किस तरीके से छत्तीसगढ़ के अंदर हो रहा है और क्या-क्या देखने सुनने को भाजपाई के राज्य में मिल रहा है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें, भूपेश बघेल जो हैं वो खुद ही सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए जानकारी साझा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि भूपेश बघेल स्वयं प्रत्याशी हैं छत्तीसगढ़ से और भाजपा के लोग पोलिंग बूथ पर उन्हें जाने से रोक रहे हैं, पोलिंग बूथ पर उन्हें जाने नहीं दिया जा रहा है। ये सीधे तौर पर वो कह रहे हैं कि लोकतंत्र का हत्या कैसे किया जा रहा है कि उनको खुद पोलिंग बूथ पर जाने नहीं दिया जा रहा है, जो खुद पूर्व सीएम रह चुके हैं। आम लोगों के बारे में तो खैर छोड़ ही दीजिए, कैसी कैसी खबरें लगातार सुबह से लेकर अभी तक मैं दिखा चुकी हूं आपको। आगे वो लिखते हैं कि भाजपा बूथों पर अपने गुंडे भेजकर लोगों को डराने धमकाने का काम कर रही है। अपने खिलाफ लोगों का रुझान देखकर छर्रे और उनके आका दोनों बौखला गए हैं। कांग्रेस के कार्यकर्ता शांतिपूर्ण तरीके से अधिक से अधिक मतदान सुनिश्चित कर रही है। इनकी विदाई तय हो चुकी है। जितना अधिक मतदान होगा उतना ज़्यादा ये लोग छाती पीटेंगे। आप साफ तौर पर तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कैसे एक पूर्व मुख्यमंत्री के साथ किस तरीके का सुलूक भाजपाइयों के जरिए हो रहा है, जैसा कि आरोप लग रहा है। कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, जो छोटे-मोटे छोटभैया नेता हैं, वो उनके साथ किस तरीके का सुलूक कर रहे हैं, पोलिंग बूथ के अंदर जाने नहीं दिया जा रहा है। ये आरोप भूपेश बघेल के जरिए BJP और उनके तमाम नेताओं पर लगाए जा रहे हैं कि हार का डर उन्हें सता रहा है। हार देख देखकर भाजपाई बौखला चुके हैं, घबराहट नजर आ रही है, ताकि वो जनता को वोट करने से रोक दे। और सीधे तौर पर अगर वोट नहीं होता है तो BJP के लोग जो हैं वो समझ चुके हैं कि उनकी जो हार है वो किस तरीके से दिखाई सुनाई दे रही है और उसी हार का घबराहट है कि वो जनता को वोट करने से रोकती हुई नजर आ रही है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।